वास्तविक नियंत्रण रेखा एलएसी पर भारत और चीन के बीच तनाव अभी भी बरकरार है। पाँच स्तर की वार्ता के बाद भी चीन की सेना पेंगोंग त्सो क्षेत्र में बनी हुई है और अपनी पुरानी स्थिति में लौटने को तैयार नहीं है। चीन की हरकतों और नापाक मंसूबों को ध्यान में रखते हुए भारत भी लगातार अपनी स्थिति मजबूत कर रहा है। सेना ईस्टर्न लद्दाख में अपने सैनिकों को highly mobile armoured protection vehicles provide करने के ऊपर काम कर रही है। इंडियन आर्मी तीन अलग अलग तरह के व्हीकल्स के ऊपर ध्यान देने वाली है, जिसमें indigenous Tata wheeled armoured protection vehicle और American Stryker infantry combat vehicle और हमवी जैसे व्हीकल शामिल होंगे। इन सभी व्हीकल्स में से इंडियन आर्मी एक व्हीकल को चुनेगी जो कि ईस्टर्न लद्दाख में भेजे जाएंगे। इंडियन आर्मी को इन्फेंट्री कॉम्बैट व्हीकल्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ऐसे व्हीकल्स ट्रूप्स की क्विक मूवमेंट के लिए काम आते हैं। ईस्टर्न लद्दाख एक ऐसा एरिया है जहां पर हमें ऐसे व्हीकल्स की ज़रूरत है जहां पर चाइना ने अपने आर्मर्ड पर्सनल कैरियर्स को बड़े नंबर्स में डिप्लॉय किया है। इंडियन आर्मी का कहना है कि वो अभी इन तीनों ऑप्शंस को इवेल्युएट कर रहे हैं और इसके बारे में एक डिसीजन बहुत जल्दी ले लिया जाएगा। उनका कहना है कि जब इन तीनों व्हीकल्स में से किसी एक व्हीकल को चुना जाएगा तब हम हमारे इंडिजिनस प्लेटफॉर्म को ज़्यादा प्रेफरेंस देंगे, यानी कि जो हमारे देश में व्हीकल बना है हम उसके ऊपर ज़्यादा ध्यान देंगे अगर वो हमारी रिक्वायरमेंट्स को मीट करता है। अभी तक Tata द्वारा बनाया गया यह व्हीकल सर्विस में एंटर नहीं हुआ है, लेकिन जो स्ट्राइकर और हमवी जैसे व्हीकल हैं वो अमेरिका की डिफेंस फोर्सेस बहुत लंबे समय से इस्तेमाल करती आई हैं। Tata का जो WHAP vehicle है उसे DRDO के लेबोरेटरी के साथ मिलकर डेवलप किया गया है। इसे बहुत सारे ट्रायल से भी गुजारा गया है जिसमें हाई एल्टीट्यूड टेस्ट भी शामिल हैं। स्ट्राइकर और हमवी जैसे व्हीकल एक ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट से एयर ड्रॉप करने में केपेबल भी हैं, जिसमें जिसमें अमेरिकन सी वन थर्टी जे जैसे और सी सेवेंटी ग्लोब मास्टर जैसे एयरक्राफ्ट शामिल हैं। इन्हें इंडियन एयरफोर्स भी इस्तेमाल करती है और चाइना के अगेंस्ट भी इन एयरक्राफ्ट्स को डिप्लॉय किया गया है। अभी तक हमारी आर्मी रशियन ओरिजिन के बीएमपी इन्फेंट्री कॉम्बैट व्हीकल को इस्तेमाल करती है, जिसे कि हमारे देश की मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री रेजिमेंट्स इस्तेमाल करती हैं। इन्हें डेजर्ट्स, प्लेन्स और हाई एल्टीट्यूड लोकेशंस पर इस्तेमाल किया जाता है। Tata ने जो अपना कॉम्बैट व्हील्ड आर्मर्ड व्हीकल बनाया है उसे उन्होंने इतना मजबूत बनाया है कि ये सभी तरह की बैटल कंडीशंस में काम कर सके। इसमें 12 सोल्जर्स को ले जाने की कैपेसिटी होगी और इसके साथ ही इसमें हाइड्रोलिकली ऑपरेटेड रैंप डोर होगा और day night crew assistance camera भी होगा। इसके साथ ही इसमें इंडिपेंडेंट सस्पेंशन होगी। इसके साथ ही ये एम्फीबियस ड्राइव मोड में भी काम कर सकेगा, यानी कि ये नदियों को भी पार कर पाएगा और ये पानी के अंदर भी काम कर पाएगा। Tata ने अपने इस व्हील्ड आर्मर्ड प्लेटफॉर्म को डिफेंस एक्सपो को 2014 में दिखाया था। इसे डीआरडीओ की vehicle research and development establishment के साथ मिलकर Tata ने डेवलप किया है। Tata मोटर्स हमारे देश की पहली ऐसी प्राइवेट कंपनी है जिसने कि व्हील्ड आर्मर्ड एम्फीबियस प्लेटफॉर्म को डेवलप किया है, जो कि एक इन्फेंट्री कॉम्बैट व्हीकल है, जिसे कि हर तरह की सिचुएशन में सर्वाइव करने की कैपेबिलिटी है और इसके साथ ही ये हर तरह की टेरेन में बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देती है। और इसके साथ ही इस व्हीकल को बनाने के लिए कंपोजिट मटेरियल्स का इस्तेमाल किया गया है और इसके साथ ही इसमें वेल्डेड स्टील का भी इस्तेमाल किया गया है। इसमें एक 30 मिलीमीटर की ऑटोमेटिक कैनन भी लगी हुई है और इसके साथ ही इसमें एक सेकेंडरी आर्मामेंट भी मौजूद है। इसमें एक 7.62 मिलीमीटर का कोएक्सियल मशीन गन भी अवेलेबल है। इसमें एक डीजल इंजन का इस्तेमाल किया जाता है जो कि एक 600 हॉर्स पावर का इंजन है। इसकी मैक्सिमम स्पीड 100 किलोमीटर की बताई जाती है, यानी कि ये रोड के ऊपर 100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पर चल सकती है और इसके साथ ही ये पानी में 10 किलोमीटर पर आवर की स्पीड के ऊपर भी चल सकता है। इस व्हीकल को मॉडर्न डे वारफेयर को ध्यान में रखकर बनाया गया है। इसमें क्रू की सुरक्षा के लिए इसे छोटे हथियारों के फायर से बचाव के लिए प्रोटेक्शन भी दी गई है और इसके साथ ही इसकी मोबिलिटी को भी बहुत ज़्यादा बढ़ाया गया है और इसे एक्सप्लोसिव से प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड की गई है। इस व्हीकल को प्रोटेक्ट करने के लिए एडिशनल आर्मर किट भी लगाई जा सकती है, जिससे कि इसे हैवी फायरिंग से भी बचाया जा सकता है। जब इसे किसी हैवी फायरिंग वाले एरिया में डिप्लॉय करना हो तो तब हम इसके ऊपर एक एडिशनल आर्मर किट लगा सकते हैं। इसका जो हल है उसे इतना मजबूत बनाया गया है कि ये माइंस और ऐसे ही एक्सप्लोसिव से बच सके। इसकी जो सीट्स हैं उसे व्हीकल की छत के साथ जोड़ा गया है, जिससे इस व्हीकल को ज़्यादा ब्लास्ट प्रोटेक्शन मिलती है। इसके साथ ही इसके जो फ्यूल टैंक्स हैं उन्हें भी ट्रूप्स कंपार्टमेंट के बाहर रखा गया है, यानी कि जहां पर सैनिक बैठते हैं उससे बाहर इसके फ्यूल टैंक्स को रखा गया है, जिससे क्रू को ज़्यादा एडिशनल सेफ्टी भी मिलती है। ये eight by eight wheel configuration में आता है। इस व्हीकल के जो पहिए हैं, यानी कि जो इसके व्हील्स हैं, उनमें रन फ्लैट कैपेबिलिटी भी है, यानी कि अगर इस व्हीकल के टायर्स में पंक्चर हो जाते हैं तो तब भी ये व्हीकल काम कर सकेगा। इस व्हीकल में चार एक्सल का इस्तेमाल किया जाता है। जो इसका फ्रंट एक्सल है वो स्टीयरेबल है, यानी कि इससे इस व्हीकल का टर्निंग रेडियस भी बहुत कम हो जाता है। इसका जो इंजन है वो इसके फ्रंट सेक्शन में लगाया गया है। जो इसके पैसेंजर हैं वो इसके सेंटर और इसमें जो पैसेंजर के बैठने की जगह है वो इसकी बैक में है और जो वहाँ पर सीट्स दी गई हैं वो बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल हैं। जो बीएमपी जो कि रशियन इन्फेंट्री कॉम्बैट व्हीकल थे जिन्हें कि हमारी आर्मी इस्तेमाल करती हैं, उनके साथ ही एक शिकायत ये थी कि उसमें जो सीट्स थी वो बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं थी और इसके साथ ही इस व्हीकल का पावर टू वेट रेशियो भी बहुत ज़्यादा है और ये माउंटेनस ट्रेन के ऊपर बहुत अच्छा काम कर सकता है, यानी कि ये लद्दाख जैसे रीजन में बहुत अच्छा काम कर सकता है। और इसके साथ ही ये व्हीकल पानी में भी काम कर सकता है। इसमें दो वाटर जेट्स लगाए गए हैं जिससे ये पानी में भी काम कर सकता है। और इसके साथ ही इसके रूफ के ऊपर यानी कि इस व्हीकल की छत के ऊपर एक रिमोट से कंट्रोल की जाने वाली Kongsberg protector M C T thirty R R W S भी लगाया जा सकता है। ये एक 30 मिलीमीटर का ऑटो कैनन है। ये कैनन आर्मर पियर्सिंग और हाई एक्सप्लोजिव राउंड्स को फायर कर सकता है। उसके साथ ही ये armour piercing fin stabilised discarding sabre tracer rounds को भी फायर कर सकता है।
इसकी गन की इफेक्टिव रेंज 3000 मीटर की है। इसे 7.62 मिलीमीटर की कोएक्सियल मशीन गन के साथ भी फिट किया जा सकता है। ये Tata kestrel का ही एक वेरिएंट है। इसका जो व्हील्ड एम्फीबियस प्लेटफॉर्म वेरिएंट है उसे BMP-2 की टरट के साथ भी दिखाया गया था, यानी कि जो BMP-2 infantry combat vehicle के ऊपर सिस्टम इस्तेमाल किया जाता है वही सिस्टम इसमें भी लगाया गया है। इसके साथ ही ये व्हीकल कम से कम दो anti tank guided missile launcher को सपोर्ट भी कर सकता है। इसमें हम anti tank guided missile launcher को भी लगा सकते हैं जो कि क्विक फायर मोड में भी काम कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जरूर लाइक और शेयर करें। Thanks for watching this video. जय हिंद, वंदे मातरम।